हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? दोस्तों मैं Manoj Kumar आप सभी लोगों का StudyIQ IAS Hindi channel पर स्वागत करता हूं। दोस्तों जैसा कि हम लोगों ने अपनी मध्यकालीन भारतीय इतिहास की एक श्रृंखला शुरू की हुई है, उसी श्रृंखला में आज एक महत्वपूर्ण शासक shershah suri के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे और इसके बारे में जो चर्चा करेंगे एक अलग एंगल से करने की कोशिश करेंगे, जिससे कि इसकी सारी कहानी और सारा कंसेप्ट एग्जाम के दृष्टिकोण से कंप्लीट किया जा सके। सबसे पहले ये बताइए कि आप लोगों को मेरी आवाज़ प्रॉपर सुनाई दे रही है या नहीं दे रही? ओके, चलिए गुड। तो चलिए दोस्तों इस सेशन को हम लोग स्टार्ट करते हैं। अब तक हम लोगों ने अब लगभग बारह तेरह सेशन स्टार्ट कर मतलब कंप्लीट कर चुके हैं। इसमें आज हम अपना तेरह टॉप तेरहवां टॉपिक शुरू करेंगे shershah suri का, और उसको हम एक महान प्रशासक के दृष्टिकोण से देखने की कोशिश करेंगे कि कैसे उसे हम एक महान शासक, महान शासक नहीं केवल महान प्रशासक कह सकते हैं, कैसे कह सकते हैं। और उसको स्टार्ट करने से पहले आप लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना जो है वो मैं आपको शेयर कर दे रहा हूं कि आज 7 जून 2023 को शाम को 6 बजे से हमारा छठा बैच StudyIQ app पर स्टार्ट हो रहा है। StudyIQ Hindi चैनल पर आपका यह बैच प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के दृष्टिकोण से फाउंडेशन बैच है, जिसमें आप लोग सभी पर्सनल रूप से हम लोगों से जुड़ सकते हैं और डेली लगभग तीन घंटे की क्लास होगी, पंद्रह महीने तक चलेगी, जिसमें आपको material, test series, personal mentorship, CSAT, GS, निबंध, सारी चीज़ों को आपको डिस्कस किया जाएगा, सारी चीज़ें आपको उपलब्ध कराई जाएंगी। और जो आप सपना लेके चल रहे हैं 2024-25 में सिलेक्शन होने का, सिलेक्शन लेने का, उसको हम लोग पूरा करने में आपका पूरा साथ देंगे। जैसा कि UPSC ने इस समय एक नए पैटर्न पर चीज़ों को बदलना शुरू किया है, हमारी पूरी टीम उसी पैटर्न पर आपके साथ काम करने के लिए तैयार है। और इस सेगमेंट में हम हिंदी मीडियम में आपके लिए एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म साबित हो रहे हैं और साबित होंगे। बस अपना प्यार, अपना भरोसा बनाए रखिए और भरोसे के साथ इस बैच को ज्वाइन कीजिए। ओके दोस्तों, और इसके लिए आपको फीस बहुत अधिक नहीं देनी है। यदि आप एम के लाइव कोड इस्तेमाल करते हैं, एम के लाइव, तो आपकी फीस मात्र अठारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये में पूरा कोर्स आपको मिल जाएगा, लाइव बैच आपको, ठीक है ना, जिसमें सब कुछ अवेलेबल है। सारा बैच आपका लाइव ऑनलाइन होगा, ध्यान रखिएगा, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, घर बैठ करके प्रॉपर तरीके से सही डायरेक्शन के साथ, सही गाइडेंस के साथ आपको सफलता हासिल करनी है।
और ध्यान रखना दोस्तों, एक अकेला व्यक्ति सब कुछ नहीं कर सकता। कोई भी व्यक्ति हो, चाहे सचिन तेंदुलकर हो या विराट कोहली हो, एम एस धोनी हो या कोई भी कितना भी बड़ा खिलाड़ी क्यों ना हो, किसी भी फील्ड में उसको हमेशा एक पर्सनल मेंटर, पर्सनल कोच की जरूरत पड़ती है और वो लास्ट मोमेंट तक किसी ना किसी के अंडर में प्रैक्टिस करता है। चाहे तो वो अकेला बहुत कुछ कर सकता है, लेकिन सब कुछ पॉसिबल नहीं है। उसके लिए जरूरी है कि आप मिल करके साथ काम करें। आपकी एनर्जी को हम बचाना चाहते हैं, आपको सही दिशा, सही डायरेक्शन में लेकर के आपको हेल्प करना चाहते हैं, जिससे कि आप आसानी से दूसरे कंप्यूटर को बाहर करके आप अंदर जा सकें। ओके दोस्तों, इसके लिए आपको हमसे जुड़ना पड़ेगा। आज शाम छह बजे जरूर ज्वाइन करिए इसको, समय बहुत कम है, कल से फीस आपकी बढ़ जाएगी, आपको पेमेंट ज़्यादा देना पड़ेगा। बेटर है कि इसको आज ज्वाइन करें और नए सिरे से इस बैच को शुरू करें। ओके दोस्तों, तो चलिए हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। इसमें मैंने कहा था कि आज हम जो चर्चा करने जा रहे हैं, shershah suri एक महान प्रशासक के बारे में चर्चा करेंगे कि वो महान प्रशासक कैसे है। सिंपल सी चीज है कि आज के समय में इतने संसाधन होने के बाद भी एक सरकार, एक देश, एक सरकार पांच साल में इतना नहीं कर पाती है जितना shershah suri ने उस समय में सीमित संसाधन में मात्र पांच साल के शासनकाल में इतना कर दिया कि आज तक हम उन सब चीजों को सोचते हैं, जानने की कोशिश करते हैं और आने वाले मुगल शासन की नींव कहीं ना कहीं उसने रखी एक तरीके से। इसीलिए उसको कहा जाता है कि वह अकबर का भी अग्रगामी है, यानी अकबर ने जो शासन प्रणाली बनाई वो कहीं ना कहीं shershah suri से ही प्रेरित है। सोचिए, मात्र पांच साल के शासन काल में, जो कि आज भी बड़े से बड़ी सरकारें नहीं कर पाती हैं, वायदे करती हैं, कर नहीं पाती। सोचिए ना। ओके, हम उसी एंगल से करने की कोशिश करेंगे जिससे कि प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा दोनों के दृष्टिकोण से आपका एग्जाम में काम आ सके। ठीक है ना। ये लेक्चर नंबर थर्टीन है, सॉरी ट्वेल्व नहीं है, थर्टीन है। ओके, ये shershah suri, ये फोटो तो आपने बहुत बार देखा होगा इतिहास की किताबों में से लेकर के हर जगह पर। टाइम पीरियड ये है शासक बनने का, अकबर का अग्रदूत, यानी कि अकबर जिस विरासत पर आगे चला उस विरासत को इसने विकसित किया। हम कह सकते हैं कि shershah suri का ये शासन काल है, वो ध्यान रखिएगा दो शासन कालों के बीच का काल है। एक तरफ था दिल्ली सल्तनत, जो आप लोगों ने पढ़ा है, जानते हैं, और दूसरी तरफ है मुगल साम्राज्य।
मुगल साम्राज्य। और इसका शासनकाल है जिसे हम कह सकते हैं कि यह संक्रमण का काल है। किसका है? संक्रमण का, ट्रांजिशन फेज है। यानी कि इसमें दोनों तरह की परंपराएं हैं, यानी कि दिल्ली सल्तनत से ली हुई परंपराएं भी हैं और कुछ ऐसी नई परंपराएं भी हैं जो इसने विकसित की और जो जाकर के मुगल साम्राज्य में चली गई। सोचिए, ये सब कुछ उसने मात्र पांच साल के शासनकाल में किया था। और इसके बारे में मैंने आपको एक लाइन बताई थी पिछली क्लास में, हुमायूं के समय में, कि किस तरीके से बाबर ने shershah suri को जब पहली बार देखा तो सोचिए सेना की परेड से वापस चला गया था, सोचिएगा। और उसने आदेश दिया था कि उस सैनिक को पकड़ के लाया जाए। और इधर shershah suri बाबर के इरादों को आंखों से ही भांप गया था और वो वहां से गायब हो चुका था। सोचना, तो दोनों एक दूसरे का चेहरा पढ़ना जानते थे, आंखें पढ़ना जानते थे, दिमाग पढ़ना जानते थे। और अल्टीमेट एक दिन shershah suri ने जो कहा था कि यदि ऊपर वाले ने मेरा साथ दिया तो मैं मुगलों को यहां से खदेड़ सकता हूं और खदेड़ दूंगा, और वो उसने करके दिखाया। हुमायूं को भगा दिया। वो अलग बात है कि बाद में आकर के shershah suri के मरने के बाद जब उत्तराधिकारी आए वो कमजोर साबित हुए और सिर्फ हुमायूं ने फिर से उनको इकट्ठा कर लिया, साम्राज्य बना लिया। फिर अकबर ने उसको और मजबूत बनाया, फिर परमानेंट मुगल साम्राज्य बना रहा। क्लियर है? तो इस दृष्टिकोण से हमको कहानी किससे समझने की जरूरत है। और कहानी किससे मैं क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि इतिहास को अगर कंसेप्ट और कहानी के साथ नहीं पढ़ेंगे तो बहुत ही ज्यादा बोरिंग हो जाएगा। फैक्ट नहीं पढ़ना है, कुछ चीजों को सिर्फ जानना है। ओके एवरीबॉडी, चलिए अब इसमें हम देखेंगे तो मैं इसे दो तीन सेगमेंट में बांटने की कोशिश करूंगा। यह है shershah suri के जीवन के काल के संबंध में जो हम चीजें पढ़ेंगे उन सब के बारे में। एक तरफ उसका व्यक्तिगत जीवन है, दूसरी तरफ साम्राज्य का सुदृढ़ीकरण, कैसे उन्हें साम्राज्य का मजबूत कैसे किया, क्योंकि एक अच्छा प्रशासक वही हो सकता है जो साम्राज्य को मजबूत बनाने की कोशिश करे, ना कि साम्राज्य को चलाने की कोशिश करे, ठीक है ना। फिर उसने ऐसे कौन-कौन से प्रशासनिक सुधार किए जो उस समय के हिसाब से साम्राज्य के लिए बहुत जरूरी थे। उसने सैनिक सुधार भी किए सेना को मजबूत बनाए रखने के लिए, आर्थिक और भू राजस्व से संबंधित पूरी प्रणाली बनाई। और कहा जाता है, ध्यान रखिएगा, कि यदि किसी साम्राज्य की आर्थिक स्थिति मजबूत नहीं है तो साम्राज्य भी मजबूत नहीं हो सकता। अब कहोगे कैसे? चाणक्य, जिसे हम कौटिल्य कहते हैं या चंद्रगुप्त, वो सॉरी विष्णुगुप्त कहते हैं, चंद्रगुप्त का गुरु है, उसने एक किताब लिखी थी।
अर्थशास्त्र। अब आप सोचिएगा, किताब है राजनीति विज्ञान की और किताब का नाम क्या रखा है उसने? अर्थशास्त्र। क्यों? कभी सोचा है आपने? सोचिएगा कि उसने राजनीति विज्ञान की किताब का नाम अर्थशास्त्र क्यों रखा। सोचना, यहीं पर वो बात क्लियर होती है, ध्यान रखिएगा। क्योंकि उसने पूरी राजनीति विज्ञान की किताब में अधिकांशतः आर्थिक स्थिति पर चर्चा की है। देश को, साम्राज्य को आर्थिक स्तर पर मजबूत बनाने के योजनाएं उसमें बताई हैं कि कैसे एक शासन, एक साम्राज्य आर्थिक रूप से मजबूत हो सकता है। वो सारे पहलू उसने उसमें बताए हैं। इसीलिए अधिकांश मुद्दे जो हैं उसके, वो कैसे हैं? आर्थिक स्थिति से संबंधित हैं। इसलिए उसने अर्थशास्त्र नाम रखा। अर्थात उसका कहना था कि जो साम्राज्य आर्थिक स्तर पर मजबूत है वही साम्राज्य विस्तार कर सकता है, वही साम्राज्य को संचालित कर सकता है। अन्यथा जो साम्राज्य आर्थिक रूप से कमजोर होगा वो ना तो अच्छे प्रशासनिक अधिकारी नियुक्त कर पाएगा, ना अच्छी सेना बना पाएगा, ना अच्छी तकनीक विकसित कर पाएगा, ना ही अपने समाज का, अपनी जनता का कल्याण कर पाएगा। कुछ नहीं कर सकता, वो अपने आप को नहीं बचा पाएगा। इसलिए आर्थिक स्थिति क्या है, उस साम्राज्य की जान होती है। तो इसने भी सबसे ज्यादा फोकस इन सब पर तो किया ही किया, सबसे ज्यादा फोकस उसने आर्थिक सुधारों पर किया। उसके बाद उसने कुछ जन कल्याणकारी कार्य भी किए जो जनता के भले के लिए है। तो इस तरीके से हम इसके छह चीजों के बारे में चर्चा करेंगे और यहीं से क्वेश्चन आएंगे भी। ध्यान रखिएगा, मैंने अब तक जितनी भी क्लासेस ली हैं उन क्लासेस को लेकर के आप प्रीवियस ईयर के जितने भी प्रश्न हैं मध्यकालीन भारत से उस टॉपिक से संबंधित उठा के देखिए, क्वेश्चन ना मिले तो मुझसे कहिएगा, ये ध्यान रखिएगा, एक एक क्वेश्चन मिलेगा उसमें। अभी तो मैंने केवल पर्सनैलिटी शासकों के बारे में चर्चा की है, अभी मैं मध्यकालीन इतिहास के सामाजिक पहलू, सांस्कृतिक पहलू, जो जो कल्चर है, कला संस्कृति है, उन सब चीजों पर भी मैं चर्चा करूंगा। उस समय के विज्ञान पर चर्चा करूंगा, ठीक है ना, भक्ति सूफी आंदोलन पर चर्चा करूंगा। कुल मिलाकर के इतने टॉपिक कवर करने के बाद एक क्वेश्चन नहीं बचेगा अगर आप लोग प्रॉपर तरीके से इस क्लास को कंप्लीट कर लेंगे तो। Not a single question remain, कोई भी क्वेश्चन नहीं बचेगा, वरना पेपर उठा के देख लीजिए। ओके, व्यक्तिगत जीवन के बारे में हम चर्चा करें तो हम लोग जानते हैं, देखिए यहां से क्वेश्चन बनता नहीं है, मैं बता देता हूं कि shershah suri का बचपन का नाम फरीद है, ये हम जानते हैं, इसको जानने के करने की जरूरत भी नहीं है, ठीक है ना। इनके दादा जो इब्राहिम सूर थे, अफगान हैं, ये भी कौन है? अफगानी है।
और सोचिए इब्राहिम लोदी के समय में, वो सॉरी बहलोल लोदी के समय में इंडिया में आ गए थे इसके दादा, और उन्होंने यहाँ पर अपना व्यापार करना, धंधा करना शुरू किया, फिर नौकरी करना शुरू किया। फिर इसके पिताजी जो हैं उन्होंने एक शासक के यहाँ नौकरी करना शुरू किया, ठीक है ना। वहीं पर इनके बेटा पैदा हुआ जिसको हम बाबा सॉरी फरीद कहते हैं। कहाँ पर हुआ था? बजवाड़ा, हिसार फिरोजा की एक जागीर है, वहां पर एक छोटी सी जगह है बजवाड़ा, ठीक है ना। बजवाड़ा में इसका जन्म हुआ, बजवाड़ा में, हिसार फिरोजा में, हरियाणा। यहां पर इसका जन्म हुआ और नाम रखा गया फरीद। बाद में इनके पिताजी ने एक दूसरी शादी भी कर ली, इनकी दूसरी माता भी आ गई, जिसकी वजह से इनके परिवार में थोड़ी सी कलह होने लगी और इनके पिताजी का यहाँ से क्या हो गया था, ट्रांसफर हो गया था और चले गए थे बंगाल, बंगाल के क्षेत्र में, बंगाल बिहार के क्षेत्र में, ठीक है ना। वहां पर जाके काम करने लगे। तो सोचिए फरीद ने अपनी शिक्षा कहाँ पर ली? जौनपुर में। जौनपुर में अपनी शिक्षा ग्रहण की और इसे हम पूर्व का सिराज कहते हैं, ये मैं पहले भी बता चुका हूं। पूर्व का सिराज कहा जाता है, सिराज ऑफ ईस्ट, शिक्षा का बहुत बड़ा केंद्र था, ठीक है ना। वहां पर इसने शिक्षा दीक्षा ली और करने के बाद में पिताजी की एक छोटी सी जागीर थी, वहां पर जाकर के इसने काम करना शुरू कर दिया। वो सब जानने की जरूरत ज्यादा है नहीं, क्योंकि फिर वो टिपिकल फैक्चुअल हो जाएगा, ठीक है ना। और वो जागीर कौन सी थी? सहसराम की जागीर। सहसराम की जागीर को इसने संभाला, ठीक है ना। बाद में कंडीशन ये हुई कि इसने फिर अपनी पिता के परिवार की कलह की वजह से वहां से उस क्षेत्र को छोड़ दिया और जा करके नौकरी करना शुरू किया। और ये चला गया कहां पर? दक्षिणी बिहार में, दक्षिणी बिहार। और यहां पर, यहां पर जो सूबेदार है जिसके यहाँ इसने नौकरी की, उसका नाम था बहार खां लोहानी। ध्यान रखिएगा, बहार खां लोहानी, इसके यहाँ नौकरी की। और सोचिए कि शिकार के समय में इसने बहार खां लोहानी को एक शेर के हमले से बचाया था, इसीलिए इसने इसे शेर खां की उपाधि दी।
शेर खां की उपाधि दी। क्वेश्चन कभी कभी पूछा जा सकता है, UPSC में तो नहीं, लेकिन स्टेट पीएससी वगैरह में ये पूछा जा सकता है कि शेर खां की उपाधि इसे किसने दी थी? बहार खां लोहानी ने। बाद में इसने, बहार खां लोहानी ने इसे अपना बेटे, जो कि बेटे का नाम है जलाल खां, उसका संरक्षक बना दिया। जलाल खां का संरक्षक बना दिया। ये एक छोटी सी कहानी, ठीक है ना। एवरीबॉडी एनी डाउट, कोई परेशानी? इतना तो आप सब लोगों ने पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा है तो किसी भी किताब में मिल जाता है। हालांकि मैंने भी रिपीट करा दिया, UPSC में ये सब पूछा तो नहीं जाता, लेकिन बताना भी जरूरी है। ओके, लेकिन इसके बाद इसने अपने आप को आगे बढ़ाने के लिए एक नई रणनीति अपनाई। बाहर का लोहानी से इसकी कुछ अनबन हो गई तो इसको नौकरी से निकाल दिया गया। ध्यान रखना, सोचिएगा, तो इसको वापस निकाल दिया गया तो इसने जाकर के कौन से सेना ज्वाइन की? बाबर की सेना में नौकरी की। और वो कहानी मैं आपको बता चुका था कि जब बाहर का लोहानी से थोड़ी सी अनबन हो गई तो उसको नौकरी से हटा दिया गया और इसको कहाँ लगा दिया गया, लग क्या गया, कहाँ लग गया इसके? बाबर की सेना में। और मैंने बताया था किस युद्ध में भागीदारी की, बताने की मुझे जरूरत नहीं है, ठीक है ना। तो मैंने पिछली क्लास में बताया भी था आप लोगों को, खानवा का युद्ध, ठीक है ना, ध्यान रखना। उस समय इसने भागीदारी की और फिर बाद में वहां से छोड़ के चला आया तो इसने फिर से ज्वाइन कर लिया उसी जगह पर। इसी समय बाहर का लोहानी की मृत्यु हो गई और मृत्यु होने के बाद इसको बहुत बड़ा मौका मिल गया। तो सोचिए, बाहर का लोहानी की जो विधवा है दूदू बेगम, उससे शादी कर ली। सोचिएगा, बाहर का लोहानी की वाइफ दूदू बेगम से शादी कर ली, बेटे का गार्जियन पहले से ही था, उसकी वाइफ से शादी कर ली, तो पूरा का पूरे सूबेदारी इसको मिल गई, वहां का शासक बन गया एक तरीके से, ठीक है ना। कहां का शासक बन गया? दक्षिण बिहार का शासक। ये रहा फरीद उर्फ Sher Khan. Everybody it is okay. तो पहला काम उसने ये किया और इसी समय शादी की, शासक बन गया। तो सोचिए, इसने एक उपाधि ली थी, उसका नाम है हजरत ए आला।
हजरत आला की उपाधि ली इसने। क्लियर? तो सबसे पहले कहां का शासक बना? दक्षिण बिहार का शासक बन गया। वहां के जो सूबेदार था बाहर का लोहानी की विधवा दूदू बेगम से शादी कर ली और वहां का शासक बन गया। सोचिएगा, पहला काम क्लियर। उसके बाद इसी समय एक चीज और भी हुई, इसने चुनार का किला, ये उस समय का सोचिए कि सबसे महत्वपूर्ण किला होता है, महत्वपूर्ण है किला, क्योंकि उस समय आसपास के क्षेत्रों का जितना भी सोना चांदी रुपया पैसा होता था उस उसके आसपास के क्षेत्रों का सारा का सारा पैसा चुनार के किले में रखा जाता था। और चुनार के किले की खास बात यह थी कि इसको आज तक कोई जीत नहीं पाया, इसलिए सबसे सुरक्षित किला माना जाता था। और चुनार के किले में खास बात क्या है कि यह सबसे ज्यादा यहां पर क्या है, धन संपदा है, धन संपदा बहुत ज्यादा है। जिसने इस पर कब्जा कर लिया समझ लीजिए कि वो शासक बनने की सारी जरूरतें पूरी हो गई। और यहां का जो किलेदार है उसका नाम है ताज खां। नाम याद रहे तो अच्छी बात है, कोई जरूरत नहीं है, समझ लीजिए, कहानी के तौर पर याद रखिएगा कि शेरशाह के समय में चुनार के किले का किलेदार है ताज खां और इसकी मृत्यु हो गई। सोचिएगा, और मृत्यु होने के बाद में इसकी जो विधवा है उसका नाम है लाड मलिका। और लाड मलिका से सोचिए शेर खां ने क्या कर लिया, शादी कर ली। समझिएगा, पहली उसने बाहर का लोहानी की विधवा से शादी की और साम्राज्य मिल गया, ठीक है ना। दूसरी शादी लाड मलिका से कर ली तो सोचिए चुनार का पूरा सोना चांदी मिल गया उसको, सबसे धनी व्यक्ति बन गया। तो जिंदगी में सोचिए पैसे वाले बनने के दो ही तरीके हैं, ध्यान रखिएगा। एक तो आप खुद अच्छा धंधा करें और खुद कमाएं और पैसे वाले बने, या फिर पैसे वाली लड़की, चाहे वो विधवा हो और चाहे कैसी भी हो, पैसे वाली लड़की से शादी कर लीजिए, आप ऑटोमेटिक पैसे वाले बन जाएंगे। तो डिस, डिसाइड आपको करना है दोस्तों, क्यों, लेकिन ध्यान रखिएगा, बाकी सब आपकी इच्छा है। मैंने तो बस बता दिया है कि शेर खां कैसे ताकतवर बना। ये मैं देखिए थोड़ा सा इसको हल्के फुल्के अंदाज में लीजिएगा, मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं कि उसने कैसे अपने आप को मजबूत किया व्यक्तिगत जीवन में, ठीक है ना। तो ये इस तरीके से उसने अपने आप को मजबूत कर लिया। और उसके बाद सोचिए पंद्रह सौ उनतालीस और पंद्रह सौ चालीस में जब ये इतना मजबूत हो गया तो सोचिए चौसा का युद्ध और बिलग्राम का युद्ध, चौसा का युद्ध और बिलग्राम के युद्ध, इन दोनों युद्ध में उसने हुमायूं को हरा दिया। और हुमायूं यहां से भागकर कहां चला गया? ईरान चला गया। और यहीं पर सोचिए इसने किसकी उपाधि ली? शेरशाह सूर की उपाधि, और आगरा का शासक बन गया। उस समय कैपिटल कौन सी है? आगरा। आगरा पर उसने नियंत्रण कर लिया, आगरा का स्वामी बने। क्लियर हो गया? तो यह है उसका व्यक्तिगत जीवन के बारे में छोटी सी इंफॉर्मेशन जो आपको याद रखनी चाहिए कहानी के तौर पर। देखिए, किसी भी शासक के बारे में जानना तो बेसिक चीजें जानना जरूरी है। ओके दोस्तों, चलिए अब बात आती है इसके आगे, साम्राज्य का सुदृढ़ीकरण। अब उसके सामने तीन सबसे बड़ी चुनौती हैं, तीन सबसे बड़ी चुनौती हैं उसके सामने। शासक तो बन गया, पहला मुगलों को उसने हरा तो दिया, लेकिन देखा जाए तो मुगल कहां कहां हैं? काबुल कंधार में कामरान है, है कि नहीं? अलवर में, मेवात में कौन है? हिंदाल है। संभल में अस्करी है। तो ये मुगल है और हुमायूं यहां से चला गया है तो वापस भी आ सकता है, लेकिन इन सब में सबसे ज्यादा वापस आने की संभावना हुमायूं की ही थी। इसलिए उसके सामने पहली चुनौती क्या है? हुमायूं की वापसी को रोकना। और इसके लिए उसने उत्तरी पश्चिमी उत्तरी पश्चिमी क्षेत्र में उसने एक तो काम किया किलेबंदी की, ठीक है ना, किले बनवाए उत्तरी पश्चिमी क्षेत्र में। उसकी सहायता करने वाले सहायता करने वाले राजाओं को पर दबाव डाला उसने और अपने अधीन करने की कोशिश की। उसी के दबाव में ही तो अमरकोट के राजा ने हुमायूं से कहा था कि आप यहां से चले जाइए, अन्यथा वो आपके परिवार को भी नष्ट कर देगा, हम पर भी आक्रमण करेगा, इसलिए आप निकल जाइए। तो उस क्षेत्र में रहने वाले उन लोगों पर ही कंट्रोल करने की कोशिश की, ठीक है ना, जिससे कि ये वापस ना आ सके, पूरा बॉर्डर बनाने की कोशिश कर ली। दूसरा काम किया उसने अफगान सरदारों पर नियंत्रण। भाई अकेला नहीं है, इसके साथ में और भी अफगान हैं, और हर अफगान की एक परंपरा है, वो भाईचारे में और सोचिए इन सब चीजों में विश्वास करते हैं, वो अपने ऊपर किसी भी व्यक्ति को नहीं मानते। मैंने आपको बताया था बहलोल लोदी ने कौन सी परंपरा अपनाई थी, बताइए कौन सी परंपरा थी?
मसनद आली, यानी कि सब लोग बराबर में बैठते हैं, बराबर की परंपरा में वो लोग विश्वास करते थे। खुद को मसनद आली तो कहता था, लेकिन कभी भी अपने आप को सुल्तान नहीं कह पाया, ध्यान रखना। बाद में जाकर के सिकंदर और इब्राहिम लोदी ने इस परंपरा को चेंज किया था। सेम इसी तरीके से यहां पर भी वही कहानी थी। इसी के लिए उसने पहला काम क्या किया, केंद्रीयकरण की प्रवृत्ति अपनाई, यानी कि साम्राज्य को अत्यधिक केंद्रीकृत करने की कोशिश की, ठीक है ना। दूसरा, राजतंत्र को बढ़ाने की कोशिश की, राजतंत्र में को बढ़ावा देना, जिससे कि ये सभी लोग स्वयं उसको क्या माने, शासक माने, ना कि बराबर का एक व्यक्ति, ठीक है ना। तो ये था। और तीसरी समस्या थी साम्राज्य विस्तार की, जो आसपास के क्षेत्र के जो राजा महाराजा तमाम तरह के जो लोग हैं जो उसके साम्राज्य पर कब्जा कर सकते थे, उससे बेहतर है कि वो खुद उस साम्राज्य पर कब्जा कब्जा करके अपने साम्राज्य का विस्तार कर ले। इसके लिए इसने ये काम किया। और ये एक अच्छे शासक और अच्छे प्रशासक की निशानी होती है कि संभावित समस्याओं के रोकने की वो पहले से ही कोशिश करे, वो नहीं कि जैसा मिल गया ठीक है इसको चलाते हैं, जो समस्या आएगी देख लिया जाएगा। तो ध्यान रखना, ये सारी जो परंपराएं हैं ये एक अच्छे शासक अच्छे प्रशासक का सिंबल होते हैं, निशानियां होती हैं। और इसके लिए सोचिए, उसने साम्राज्य विस्तार करने की वो लोग करें उससे पहले इसने खुद अटैक करना शुरू कर दिया। कहां पर? मालवा, रायसीन, सोचिएगा, मालवा पर, रायसीन पर, मुल्तान को जीता, बंगाल को जीता, समझिएगा, राजपूताना पर कब्जा किया, राजपूताना खासकर मारवाड़ पर उसने कोशिश की, मारवाड़ पर, ठीक है ना, इन सबको जीतने की कोशिश की, जोधपुर वगैरह। और अंत में उसने कालिंजर पर भी अटैक किया था, जहां पर वो मारा गया, कालिंजर। यहीं पर सोचिए उसकी मृत्यु हो गई थी, क्योंकि एक तोप का गोला चला रहा था, उल्टा आकर के उसके तोप के गोलों में गिर गया और विस्फोट हुआ और वहीं पर मारा गया। ये मारवाड़ के क्षेत्र को भी उसने जीतने की कोशिश की। तो ये अधिकांश क्षेत्र उसने जीते, बंगाल से लेकर के पूरे राजपूताना वगैरह के। तो एक बड़ा साम्राज्य उसने बनाने की कोशिश की, एक सुदृढ़ साम्राज्य की, ठीक है ना। सुदृढ़ीकरण एक महान प्रशासक की निशानी होती है, महान प्रशासक की निशानी।
मानी जाती है। क्या सोचिए, अशोक ने अब साम्राज्य का विस्तार नहीं किया था? कलिंग पर उसने इतना भयंकर आक्रमण किया था कि उस समय में सोचिए कितने एक से डेढ़ लाख लोग मारे गए थे, सोचिएगा। उसके बाद उसने त्याग दिया, लेकिन उसने जीता। क्या चंद्रगुप्त मौर्य ने साम्राज्य विस्तार नहीं किया? क्या अकबर ने नहीं किया? किसने नहीं किया? और किस लिए? जिससे कि साम्राज्य को मजबूत बनाया जा सके। अशोक ने भी सोचिए कलिंग पर आक्रमण किया था, किस लिए? क्योंकि कलिंग के रास्ते ही वो लोग दक्षिण भारत जा सकते थे और दक्षिण भारत से व्यापार बढ़ सकता था। सोना चांदी सब दक्षिण भारत से आता था, सोना विशेषकर कर्नाटक की कोलार माइंस जो हैं, जानते हैं ना, केजीएफ वन रॉकी भाई, ये उसी कोलार गोल्ड माइंस से आता था सोना, और वहां जाने का रास्ता सोचिए कलिंग होकर के जाता था। तो सोचो कि कैसे वो उस साम्राज्य में उस राज्य को अकेला छोड़ दे जो उसके लिए दक्षिण भारत का रास्ता बंद कर सकता है। तो ये महान प्रशासक की निशानी है। देखिए इसी तरह से कंपेयर करके पढ़ते हैं और कंपेयर करके आंसर में लिखते भी हैं, तभी माना जाता है। क्लियर है? चलिए इसके बाद दूसरा क्या है, उसके प्रशासनिक सुधार। प्रशासनिक सुधार भी उसके साम्राज्य के सुदृढ़ीकरण के लिए ही होते हैं कि एक साम्राज्य जो है कैसे मजबूत हो, किस तरीके से मजबूत हो, आंतरिक स्तर पर। बाहरी स्तर पर तो उसने कर लिया, लेकिन आंतरिक स्तर पर कैसे हो, उसके लिए उसने ये काम किया। इसमें उसने दो तरह की नीति अपनाई, एक निरंतरता की नीति और दूसरी परिवर्तन की नीति। निरंतरता और परिवर्तन। निरंतरता वो जो दिल्ली सल्तनत से सीधी चली आ रही थी, समझिएगा, जो दिल्ली सल्तनत से सीधी चली आ रही थी वही निरंतरता है, यानी एज इट इज उसने उसको अपना लिया, ठीक है ना। क्या क्या है देखिए, केंद्रीय प्रशासन उसने एज इट इज अपना लिया, केंद्रीय प्रशासन यानी कि उसमें जो प्रशासनिक अधिकारी थे, दीवाने वजीर, ठीक है ना, दीवाने आरिज, दीवाने इंशा, दीवाने रसालत, सद्र और काजी, ये सब एज इट इज उसने ले लिए, जैसे पहले से चले आ रहे थे। केंद्रीय प्रशासन को उसने एज इट इज ही रहने दिया, ध्यान रखिएगा, उसने कोई भी उसमें चेंज नहीं करने की कोशिश की, ठीक है ना, कोई चेंज करने की कोशिश की।
ओके, समझ में आ गया। अब दूसरा, उसने निरंतरता में और क्या काम किया? निरंतरता में उसने सैन्य व्यवस्था में कोई परिवर्तन नहीं किया। सैन्य व्यवस्था उसने अलाउद्दीन खिलजी की ही अपनाई, अलाउद्दीन खिलजी की नीति को ही उसने लागू किया। समझ लीजिएगा कौन कौन सी। एक केंद्रीय सेना होनी चाहिए, दूसरा नगद वेतन प्रणाली होनी चाहिए, यानी कि बदले में उनको जमीन नहीं देनी है, रियासत नहीं देनी है, जिससे कि वो ताकतवर हो सके। ध्यान रखना, कुछ नहीं देना है। और तीसरा क्या होना चाहिए? दाग और हुलिया प्रथा, जिससे कि अच्छे सैनिक जो भर्ती हुए हैं वही सैनिक काम करें। ये अलाउद्दीन खिलजी की परंपरा थी, उसको उसने एज इट इज अपनाया, इसमें कोई उसने चेंज नहीं किया। बात समझिएगा, मैं इस तरीके से बढ़ा रहा हूं कि समझिए। अब कहोगे सर ऐसा कैसे? भाई एक अच्छा प्रशासक, अच्छा व्यक्ति, एक अच्छा शासक की निशानी वही होती है जो परंपरा से चली आ रही हो, अच्छी चीजें उनको बनाए रखे और जो गलत चीजें हैं उनको सुधार करके दूसरी लेकर के आए। क्या भारतीय संविधान हमारा इसी तरह का नहीं है? जहां से जो अच्छा मिला हमने वो लिया और अपनी परंपराएं जो चली आ रही हैं वो भी उसमें शामिल की, तब जाकर के हमने अच्छा शासन प्रणाली का संविधान बनाया है। समझिएगा, हमने ना तो पूरी तरह से बाहर से उठाया और ना ही पूरी तरह से निरंतरता को अपनाया। और ये तो सोचिए पांच साल के शासनकाल में ऐसा कर गया, कितना सोचा होगा उसने ये सब। परिवर्तन की चीजें क्या है? परिवर्तन की चीज उसने जो की, पहली बात अति केंद्रीकरण, अति केंद्रीकरण की प्रवृत्ति, यानी हर चीज अपने कंट्रोल में करना जो पहले नहीं था। समझिएगा, अति केंद्रीकरण की प्रवृत्ति, इसको अपनाया। दूसरा क्या किया इसने, जो परिवर्तन है वो प्रांतीय प्रशासन की एक नई परंपरा बनाई। इक्ता प्रणाली की जगह पर, इक्ता की जगह इसने नई प्रांतीय व्यवस्था बनाई, नई प्रांतीय प्रणाली का विकास किया। ये रहा, यानी कि दिल्ली सल्तनत में चलती थी इक्ताएं, और इसने क्या किया, एक नई प्रांतीय प्रणाली का विकास किया, जो आपको समझना है। क्या विकास किया वो देख लीजिए। इसकी प्रांतीय प्रणाली में, shershah suri की प्रांतीय प्रणाली में ध्यान रखिएगा, जो साम्राज्य का विभाजन है, साम्राज्य का विभाजन है उसको देखिए। सबसे ऊपर उसने किनका विकास किया? सरकार, सरकारों का गठन किया, यानी कि इक्ताओं की जगह पर क्या ले आया वो? सरकार, ठीक है ना। एक सरकारों को उसने विभाजित किया परगना में, परगना, सरकार के नीचे क्या आ गया? परगना, ठीक है ना। और परगना के नीचे आ गए आपके गांव, जिन्हें उसने दो तरीके से विभाजित किया, एक डेला, डेला गांव और दूसरे मौजा गांव, मौजा। ये दो तरह के गांव हैं, ठीक है ना। तो साम्राज्य का विभाजन उसने सरकार, परगना और गांव यानी डेला और मौजा में विकसित किया। सोचिए, और ये सब उसने पांच साल में किया है। पांच साल में जो इतना कर्जा है उसे महान प्रशासक ही कहा जा सकता है दोस्तों, दोस्तों ध्यान रखना, वरना आज के समय में तो लोग दस दस बीस बीस पच्चीस पच्चीस तीस तीस साल शासन कर लेते हैं, उसके बाद भी देखते हैं पता चला कुछ भी विकास नहीं हुआ। आज भी सोचिए, आज़ादी के बाद से हमारे नगर पालिका, नगर निगम, गांव पंचायत, तमाम सारी चीज़ों में सोचिए हम किसके लिए वोट देते हैं। आज भी शिक्षा, सड़क, बिजली, पानी के लिए वोट दे रहे हैं, आज भी उसी के लिए, उसी के वायदे किए जाते हैं। अरे भाई, इससे ऊपर कब उठेंगे? क्योंकि ये मिले ही नहीं है, आज तक नहीं मिल रहे। हर बार सड़क, अच्छी सड़कें होंगी, सोचिए अच्छी नालियां होंगी, कहाँ जाती हैं, बनती हैं तो क्या होता है ये इतने सालों में नहीं हो पाती यार, हर बार वही कहानी है कि नहीं। तो इस बार मुद्दों को बदलिए, लोगों से कहिए कि ये तो बहुत छोटी सी चीज़ है, ये तो ऐसे ही हो जानी चाहिए, अब इसके ऊपर बात करिए भाई, हमको और क्या मिलेगा, ठीक है ना। सरकार अबुल फजल के अनुसार, कौन? अबुल फजल जानते ही होंगे, अकबर के समय में, नहीं सुना सुन लीजिए, अकबर के समय में अबुल फजल था। अबुल फजल ने बताया कि इसके समय में तिरसठ सरकारें थी, तिरसठ, कितनी? 63, जिनमें 16 सरकारें बंगाल में बनाई थी और तैतालीस सॉरी सैंतालीस अन्य पूरे अन्य साम्राज्य में, पूरे बाकी साम्राज्य में बनाई थी। टोटल तिरसठ है, ये रहे सरकारों में विभाजित किया था। ठीक, पहली बात, इन सरकारों का अधिकारी दो नियुक्त किए गए थे, दो मुख्य अधिकारी थे सरकारों के। एक था सिकदार ए सिकदारान, जिसे हम कहते हैं कानून व्यवस्था बनाए रखने वाला, और दूसरा है मुंसिफ ए मुंसिफान, मुंसिफ ए मुंसिफान, ये रहा, ठीक है ना। और ये कौन है? न्याय और लगान के लिए काम करने वाला, न्याय व्यवस्था और लगान व्यवस्था को देखने वाला, ये रहा, दो लोग, ठीक। सरकारों के संदर्भ में एक नई चीज और बनाई थी उसने, कुछ क्षेत्रों में उसने एक नई व्यवस्था का विकास भी किया था, नई व्यवस्था का विकास किया था। और नई व्यवस्था क्या थी? वो थी विलायत। एक नई प्रणाली बनाई थी विलायत की। विलायत का मतलब है जिसमें कई सरकारों का विलय किया गया था, कई सरकारों को मिला करके एक नई इकाई बनाई गई थी जिसे हम क्या कहते हैं? विलायत। और ये सभी जगह नहीं थी, कुछ एक जगह पर ही थी केवल, ध्यान रखिए। बंगाल में बनाई गई थी, मुल्तान में, मालवा में, राजपूताना में, कुछ एक जगह पर यह सीमित थी, ध्यान रखना, सभी पूरे राज्य में नहीं थी, सीमित थी। बंगाल, मुल्तान, मालवा, राजपूताना, यहां पर बनाई गई है। एवरीबॉडी इट इज ओके? मैं देखिए ये भी आपको फैक्चुअल पॉइंट भी बताने की कोशिश कर रहा हूं, साथ के साथ बताने की कोशिश कर रहा हूं कि ये सब उसने कितने समय में किया है। बस ये समझने की कोशिश कीजिए कि व्यवस्था को अच्छी तरीके से मैनेज करने के लिए उसने कितनी जल्दी सारी चीजों को विकसित किया। अब उसी तरीके से आप आईएएस अधिकारी बनेंगे, आपके पास भी समय कम होगा, तुरंत जाकर के नई नई चीजें कैसे बनाएंगे? बोले सर बंद तो जाने दीजिए तब करेंगे। जी नहीं, इसका मतलब था shershah suri ने पहले से ही बहुत कुछ सोच रखा था, पहले से ही बहुत कुछ सोच रखा था कि शासक बनने के बाद मैं ये करूंगा और इस तरीके से करूंगा। आप भी सोचिए ना कि शासक बनने के बाद, अधिकारी बनने के बाद आप क्या क्या कैसे कैसे करेंगे, कौन कौन सी समस्या हैं जो देश के सामने, समाज के सामने, राजनीति में, अर्थव्यवस्था में, शिक्षा व्यवस्था में, आप उन समस्याओं का समाधान बेहतर तरीके से क्या कर सकते हैं। यही यदि एक विजन, एक कंसेप्ट अगर इंटरव्यू में पूछ लिया जाए कि हमारे सामने प्रमुख समस्याएं बताइए कौन कौन सी हैं, बोले सर ये रही, अच्छा चलिए बताइए ये समस्या, इस समस्या का समाधान आप कैसे करेंगे।
सोचिएगा, आगरा से एक लड़का जो है, जो मेरा ही स्टूडेंट रहा, सोचिए उसकी बत्तीसवीं रैंक आई थी, आईएएस अधिकारी बना, उत्सव गौतम। सोचिए, उससे सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया था कि आगरा में आखिर प्रदूषण के होने का प्रमुख कारण क्या है और इसके लिए आप क्या समाधान करेंगे। एक दूसरा क्वेश्चन था कि आगरा में जो यमुना नदी है वो इतनी ज्यादा प्रदूषित और इतना कम पानी क्यों है उसमें, उसके लिए आप कोई उपाय सुझाइए। यही है। अब ये थोड़ा ना था कि उसने इंटरव्यू के टाइम पीरियड में ये सब तैयारी की होगी, भाई पहले से ही होता है कि मेरे सामने दीन दुनिया के सामने क्या क्या समस्या है। अधिकारी आप आज से बन जाते हैं, जिस दिन से तैयारी करना शुरू करते हैं उसी दिन से आपके अंदर अधिकारियों के लक्षण, अधिकारियों के गुण आ जाने चाहिए। उसी दिन से आप समाधान करता होने जाने चाहिए कि ये समस्या आएगी तो मैं ये समाधान ये कर सकता हूं। नहीं आता है तो सीखिए, पूछिए, जानिए। बाय बॉर्न ब्यूरोक्रेट समझ लीजिए, बनने की कोशिश कीजिए। इंटरव्यू में जब पूछा जाएगा तो यही होगा। और सोचिए, एक तरफ आप होंगे जिसको ये सब कुछ नहीं आएगा और एक बना बनाया होगा जिसके पास ये सब कुछ होता होगा। तो बताइए इंटरव्यू बोर्ड को इंप्रेस कौन करेगा? कौन इंप्रेस करेगा बताइए? जिसको ये सब आता होगा। तो वो रेडीमेड आईएएस को चुन लेंगे ना कि इसके अंदर डिसीजन मेकिंग पावर है, सॉल्यूशन क्रिएटर है। बात समझे नहीं? अब आप कहोगे सर बन जाएंगे तब हम सोचेंगे, तो बेटा वो बनाएंगे ही नहीं, उनको बने बनाए मिल तो रहे हैं ना, तो क्यों बनाएंगे? तो यही सेम काम था shershah suri का भी। इसलिए इतिहास कहा जाता है, इतिहास से हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। यही सीखना है कि उसने पांच साल में इंप्लीमेंट नहीं किया, इंप्लीमेंट तो किया ही, उससे पहले उसने प्लानिंग कर रखी थी कि मैं, मेरी व्यवस्था आई तो मैं क्या क्या करूंगा। अचानक नई नई चीजें नहीं आ जाती कि पांच साल में वो करता चला जाएगा, अचानक अच्छा ऐसा आ गया तो इसको ऐसे कर लो, ऐसा नहीं होता बेटा, ध्यान रखिएगा। ऐसा नहीं आप कर नहीं सकते हैं, कोई भी कर सकता है। आज आपसे, आज से आप सोचना शुरू करिए ना, यूं होगा। ओके, क्लियर हो गया। दूसरी स्थिति थी सरकार के नीचे परगना की, जो कि आज के समय में कह सकते हैं कि तहसील लेवल का इकाई हो सकती है। और यहां पर तीन से चार अधिकारी होते हैं, ध्यान रखिएगा। एक होता है शिकदार, दूसरा होता है मुंसिफ, तीसरा होता है अमीन और चौथा होता है खजानदार। सिकदार कानून व्यवस्था वाला, मुंसिफ न्याय व्यवस्था वाला, अमीन लगान वाला और खजानदार संग्रह करने वाला। ये रहे। गांव में दो अधिकारी होते हैं, पटवारी और दूसरा कानूनगो जो न्याय व्यवस्था के लिए है, कानूनगो साहब, पटवारी और कानूनगो, दो अधिकारी यहां होते हैं। अब कहोगे सर दो तरह के गांव आपने लिखाए हैं, डेला और मौजा, दो तरह के गांव, ये कौन से होते हैं? डेला गांव उनको कहा जाता है जिस गांव में खेती और लोग दोनों रहते हों, समझिएगा, जहां पर कृषि भी होती हो और जहां पर लोग निवास भी करते हो। कुछ गांव ऐसे थे जिनको गांव कहा गया लेकिन वो बेसिकली एरिया था, मौजा कहते हैं। मौजा यानी कृषि जमीन, यहां पर केवल कृषि होती थी, कृषि भूमि के क्षेत्र को मौजा कहा जाता है। और जहां पर कृषि और लोग जहां निवास करते हैं उसको हम डेला कहते हैं। एवरीबॉडी इट इज ओके? सोचिए ये सब उसने विकसित किया और किससे कहानियों में इनको आप याद कर लीजिए, नोट कर लीजिए, रजिस्टर पेन लेकर के इसको नोट कर लीजिए दोस्तों, बात समझे? तो ये था सब था उसका नया परिवर्तन जो उसने किया। और परिवर्तन क्या है? और परिवर्तन है सैनिक सुधार, मैंने आपको बताई दिए, सैनिक सुधार किए थे, ठीक। आर्थिक सुधार यानी कि राजस्व प्रणाली के साथ में, राजस्व प्रणाली के साथ में उसने क्या क्या सुधार किए हैं, ये सब पूरा एक नया सुधार है, ये पहले की परंपरा की तरह नहीं है। राजस्व प्रणाली में सुधार के तीन उद्देश्य उसके सामने थे। मैंने कहा ना, एक अच्छा प्रशासक वो होता है जिसके सामने अपना क्लियर विजन होता है। मैंने इसलिए उसको महान कहा है, महान प्रशासक, महान शासक नहीं, महान प्रशासक। ध्यान रखना, उसका बिल्कुल विजन क्लियर है कि मुझे ये प्रणाली क्यों और कैसे लागू करनी है, बस सिंपल सा चीज है। तीन उसके उद्देश्य हैं। एक ध्यान रखिएगा, पहला क्या है, सिंपल सी चीज है, उत्पादन में वृद्धि करना। जब तक उत्पादन में वृद्धि नहीं होगी तब तक कोई काम नहीं हो सकता। उत्पादन में वृद्धि। दूसरा, उत्पादन के साथ रैयत की सुरक्षा। रैयत बोले तो किसान। अगर किसान सुरक्षित है तो खेती होगी, किसान सुरक्षित नहीं है तो कोई खेती नहीं करेगा। एवरीबॉडी इट इज क्लियर? चौथा, तीसरा पॉइंट जो है, और वो क्या है, राजकीय आय में वृद्धि करना। राजकीय आय में वृद्धि, बोले कि जब किसान सुरक्षित रहेगा, उत्पादन में वृद्धि होगी तो मेरी आय में वृद्धि हो जाएगी, और जब आय में वृद्धि होगी तो इसके माध्यम से मैं अच्छी सेना रख सकता हूं, अच्छे प्रशासनिक अधिकारी रख सकता हूं जिनको नगद वेतन दे सकता हूं, और जितना नगद वेतन दूंगा मेरी निर्भरता अधिकारियों और सेना पर उतनी ही कम होगी, और जितनी निर्भरता इन पर कम होगी समझ लीजिए उतनी ही अच्छी परफॉर्मेंस होगी, उतना अच्छा साम्राज्य होगा, उतना मजबूत साम्राज्य होगा। सोचिए कितना क्लियर विजन है।
ओके, समझ लीजिएगा। तो इसके लिए उसने क्या किया, इसके लिए उसने मापन प्रणाली पर बल दिया। मापन प्रणाली, बोला कि भू राजस्व तो हम करेंगे करेंगे, लेकिन मापन के आधार पर। इसके लिए मापन प्रणाली के लिए उसने एक अधिकारी नियुक्त किया। अधिकारी बोले कि माप करिए पूरी जमीन की, और अधिकारी का नाम था अहमद खान। इसने उस समय के ब्राह्मण अधिकारियों, ब्राह्मण लोगों के साथ मिल करके इसको मापन किया, ठीक है ना। दूसरा अधिकारी जो है, इसमें देखिएगा और क्या काम किया उसने मापन के लिए, सिकंदरी गज का प्रयोग किया। सिकंदरी गज जो 32 अंगुल का है, ठीक है ना। और क्या किया इसने, जाब्ती प्रणाली लागू की। जाब्ती प्रणाली, ध्यान रखना, प्रणाली बाकायदा। और क्या किया इसने मापन प्रणाली के आधार पर, भूमि का विभाजन किया। भूमि का विभाजन तीन तरीके से, अच्छी, मध्यम, खराब। बोले जैसी जमीन होगी वैसा ही भू राजस्व वसूलेंगे, ठीक है ना। और कर कितना लिया, कर लिया वन बाई थ्री। ये इसने प्रणाली को से किया, ठीक है ना, ध्यान रखना। दूसरा क्या किया इसने, वन बाई थ्री, ये सब उसने कर लिया। अनाज की दर की एक तालिका बनाई, लिस्ट बनवाई, तालिका, अनाज दर की एक तालिका बनवाई, जिसको हम क्या कहते हैं, रई, जिससे किसी को यह परेशानी न हो कि किसका कितना रेट होगा। यह सब काम उसने किए, ध्यान रखिएगा। और इसके अलावा उसने आर्थिक सुधार में कुछ नए सिक्के भी चलाए। तीन तरह के सिक्के हैं, प्रॉपर तरीके मानक सिक्के चलाए। सोचिए, पहला सोने का सिक्का है जिसे हम कहते हैं असरफी। असरफी एक सौ सड़सठ ग्रेन का है सोने का। दूसरा है चांदी का, जिसे हम क्या कहते हैं, रुपया, 180 ग्रेन का। और तीसरा है तांबे का, जिसे हम कहते हैं दाम, 322 ग्रेन का। ये मानक सिक्के हैं। और यही रुपया जो है, ये वाला जो रुपया है, सोचिए कि 1835 तक ये अंग्रेजों के समय तक चलता रहा। तब से लेकर के पूरे मुगल काल में से लेकर के सब तक ये परमानेंट सिक्का बना रहा, परमानेंट सिक्का यही चलता रहा। और इसके समय में सोचिए, एक रुपया बराबर था चौसठ दाम।
ये रहा एक रुपया बराबर चौसठ दाम, ये पैटर्न चलता रहा था, समझ लीजिए। ये सब उसने उस समय किया। इसने चुंगी कर समाप्त कर दिए, बोले केवल दो ही चुंगी लगेंगी, एक जहां पर उत्पादन होता है और एक जहां पर बिक्री होती है, इसके अलावा बीच में कहीं कोई चुंगी नहीं लगेगी, सब खत्म। सोचिएगा, ये सब उसने खत्म कर दिया, ठीक है ना। इसके अलावा अब देख लीजिए उसके जनकल्याणकारी कार्य क्या है। जन कल्याणकारी कार्य देखिए, उसने चार रोड बनवाए, चार सड़कें। पहला जीटी रोड, दूसरा जीटी रोड सोनार गांव से लेकर के पेशावर तक, दूसरा था आगरा से चित्तौड़ तक, तीसरा था आगरा से जोधपुर, और चौथा था मुल्तान से लेकर के आपका लाहौर तक। और सड़क ही नहीं बनवाई, सड़क के साथ साथ इसने सराय बनवाई, और सराय के साथ साथ सोचिए उसने पेड़ पौधे कुएं सब लगवाए, और इसमें हिंदुओं के लिए मुसलमानों के लिए सारी व्यवस्था की उसने बिना किसी भेदभाव के, ठीक है ना। और उसका उपयोग उसने डाक व्यवस्था के लिए भी किया, जिससे कि कोई भी कहीं पर भी डाक को पहुंचाया जा सके। इससे पहले किसी ने इस्तेमाल नहीं किया। वहीं पर दो घोड़े वाले रहते थे जो डाक को एक, सोचिए एक क्या कहते हैं, सराय से दूसरी सराय तक इंफॉर्मेशन पहुंचा देते थे, तो तुरंत कंटिन्यू चलता रहता था। एक ही घोड़ा दौड़ेगा सौ किलोमीटर तक दिक्कत होगी। एक घोड़ा दस किलोमीटर पर दौड़ा, उसने वहां पर डाक दे दी, दूसरा घोड़ा वहां से लेके भाग गया, उसने तीसरा घोड़े को वहां दे दिया। इस तरह से चलते रहते थे। ये चलता था डाक व्यवस्था का। और ये सब हिंदू मुसलमान सबके लिए बराबर था, किसी के साथ इसने कोई भेदभाव नहीं किया था। अब आप सोचिए, इन्हीं सारी चीजों को लेकर के ही अकबर का पूरा आधार बना था। अकबर ने भी अपने समय में लगान व्यवस्था सेम इसी से सीखी, मापन प्रणाली से लेकर के जाब्ती प्रणाली तक वो सब सारी व्यवस्था इसने अपनाई। यही जाब्ती व्यवस्था ही सोचिए अकबर के समय में टोडरमल व्यवस्था कहलाई। स्थानीय प्रशासन भी इसी के समय में सीखा, मुद्रा प्रणाली भी इसी के समय से उसने सीखी, ठीक ना। धार्मिक उदारता की नीति का भी कहीं ना कहीं आधार यही है, समझिएगा। इस तरीके से इसने अकबर का आधार तैयार किया। अकबर ने यहां से बहुत सारी चीजों को लेकर के अपनी नीतियां बनाई थी। उसने भी भूमि में सोचिए तीन तरह की, चार तरह की भूमि बनाई, पोलज, परती, चाचर, बंजर, अकबर के समय में। और यहां पर अच्छी, मध्यम, खराब, उत्पादन के आधार पर उसने भी उत्पादन के आधार पर बनाई, इसने भी बनाई। उसने चार तरह की बनाई, इसने तीन तरह की बनाई। सेम यही व्यवस्था अकबर ने भी करने की कोशिश की, इसलिए इसे अकबर का अग्रदूत कहते हैं। Everybody it is okay?
चलिए, तो आज का टॉपिक हमने यहां तक रखा है और उम्मीद करता हूं आज का टॉपिक आपको अच्छा लगा होगा, ठीक है ना। Thank you very much. कल फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ में, अकबर, ओके, महत्वपूर्ण महान शासक, उसके बारे में चर्चा करेंगे कल, ठीक है। चलिए, all the best, thank you.